हलो दोस्तों स्वागत एक बार फिर आपका डेटा फ्लेर इंटरनेट आफ तिंग्स के इस फ्री सर्टिफिकेशन कोर्स में काफी दिनों से आप लोग वेट करने हैं इस कोर्स का तो चलिए बात करेंगे आयोटी के बारे में या चोटे चोटे से प्रोजेक्ट हम आयोटी बेस्ट किस तरीके से बना सकते हैं तो बस इस पूरे कोर्स में आप देखिए सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट कांसेट जो है थोरिडिकल तो आपको पढ़ना है लेकिन इट इस मोर प्राक्टिकल ओरिएंट आप जितने ज्यादा चोटे-चोटे से अप्लिकेशन बनाएंगे उतने ज्यादा आपको आयोटी कॉंसेट बेटर समझ में आएंगे तो शुरुवात अभी हम यहाँ पर करेंगे शुरुवात के तीन से चार या पांच लेक्चर हम लोग पहले आयोटी को समझेंगे क्या होता है आयोटी क्यों को इतना डिमांड है आयोटी का मार्केट में ओके यार बहुत नया कोर से नई टेकनलोजी है नया जोशे नई उमंग है तो इकसाइट्मेंट कितना है यार इसको एकस्प्रेस करिए अपने एकस्प्रेशन को एकस्प्रेस करने की आदत डालिए और कमेंट बॉक्स में देखना चाहता हूं में कि कितने लोगों को हाट मिलता है तो चलिए बहुत ज्यादा डिटेल डिसकेशन ना करके पहले शुरुवात करते हैं आयूटी की सो यह आयूटी को अगर हम नाम से समझे इंटरनेट ऑफ तेंग वाट इस इंटरनेट ऑफ तेंग्स राइट कुछ सा ऑफ जो सिंगल यूजर के लिए बनाये गए टो सिंगल यूजर बेज्ट अप्लिकेशन बनना शुरू हुई जैसे जैसे कंप्यूटर की यूजज शुरू हुए लेकिन पिर एक रिएवल्यूशन है 1990s के राउंड इंटरनेट मार्केट में आया और जब इंटरनेट मार् अब जितनी भी desktop application थी वो दीरे-दीरे किसमे convert होने लगी वैब में तो desktop से अगला जो change हुआ वो हुआ desktop application से market change हुआ and now market come to the web application right I can no doubt it is still in the market कि अब यह market आया web application का तो धीरे-धीरे हर उस organization ने जिसके पास desktop application थी उन्होंने अपनी application को वैब में convert करना शुरू कर दिया तो आप देखिए पहले आप अगर आज से 20 साल 25 साल पहले की बात करें तो banking transaction के लिए मुझे bank जाना पड़ता था right but nowadays it is simple possible with your laptop and your mobile right क्योंकि धीरे-धीरे बैंक ने अपने आपको कहां पे shift कर लिया वैब पे होटल ने अपने आपको वैब पे shift कर लिया तो जो desktop application थी अब वह वैब application में convert हो गई तो यह एक revolution आया internet के आने के बाद और आप देखिए internet के आने के बाद चीज़ें कितने तरीके से change हुई है जब internet शुरुआत में आया था तो इंटरनेट को हम यूज करते थे computer या laptop पे आप internet पे mail चेक कर रहे हैं आप chatting कर रहे हैं ओके आप searching कर रहे हैं तो डाट टाइम इंटरनेट इस लिमिटेट तो दे लेप्टाप और computer लेकिन उसके बाद फिर एक change आया कि बहुत इंसान स्मार्ट नहीं हुआ लेकिन mobile smart हो गया और यह आया device application राइट कि वेब application के बाद internet ने second capturing की device पे तो आज आप खुछ सोच के देखिए अगर मैं आपसे बोलता हूँ 24 hours के लिए अपने mobile का internet बंद कर दीजिए और अब आप सोची कि आपके mobile जो आपके हाथ में हैं उसके कितना यूज़ आपको नाव यह टोटली dependent on this mobile राइट क्योंकि अब जो mobile नहीं रहा वो smart mobile बन चुका है तो internet ने second capturing करी किस पर mobile पर और यह आए smart mobile market में और जब आए उसके बाद धीरे-धीरे हर application वैब से कहां पर shift हो गई एप पर कि अब आप देखिए हर software के दो वर्जन बनते हैं एक वैब application और एक आप बरजन तो अगर आपन बात करें तो Amazon के website भी है Amazon का है वन इस फ़र वैब application second is for mobile application राइट इस को आगे बढ़ने से पहले बहुत important concept जो मुझे आपके साथ discuss करना है और वो यह कि इस course का पूरा एक course curriculum है जो आप लोगों को data flare की website पे मिल जाएगा इस पूरी इंपोर्टेंट टॉपिक पढ़ना चाहते हैं तो फटाफट कमेंट करके मुझे बताइए इंपोर्टेंट या deep dive right तो वेट करूंगा मैं आपके कमेंट का अब इसके बाद जो इंटरनेट ने तीसरा चेंज लिया कि बस now it is possible that you can run the thing think मतलब क्या think मतलब any device like if you can talk about fan you can talk about your car you can talk about your cameras okay to your devices a to run this devices over an internet and that is what the third revolution do its mobile application के बाद आया and that is what an IOTB मैं पूरी definition आपको बतादा हूं लेकिन internet of things मतलब क्या that we can actually run the devices through internet ठीक है जैसे फॉर एक्जामपल आप दीखिए चोटा से एक्जामपल से मैं शुरू करता हूं कि suppose करिए अगर एक AC को on करते हैं आप तो AC को रूम को चिल करने में कितना टाइम लगता है टेक्स आराउं 5-10 minutes right you have a choice कि अगर आपका एसी जो है पो आयोटी एनेबल है आप ऑफिस से निकल रहे हैं जस्ट प्रेसा मोबाइल ठीक है आप मोबाइल पे मैसेज प्रेस करिए और एसी ओन एट यूर हूम तो एसे अगर आप सोचें कि सपोस करिए कि मॉर्निंग अगर आप सुबे से उठ रहे हैं और आपने अपने मोबाइल पे एक मैसेज दिया इट्सर रियालिटी एंट कि अगर आपने मोबाइल पे इसके बाद भी एको डिवेलिशन आहे आया यूटी राइट इंडेश्टिल इंटरनेट आफ तेंग्स वहम आगे बात करेंगे वहमारे आगे क्या कॉंसेप्ट है जो इस जो आए यहा यूटी चाहिए इस चेंज ने आज यह यह आप्ने घर से बाहार रहें तो नहीं आपने मोबाइल पर अपने कैंब्रे पर आपने कैम्रा को वाच कर सकते हैं रइट्गों CCDV cameras you can watch CCDV cameras on your mobile even that is what an IoT concept so यह जो IoT है इस IoT ने अब धीरे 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 devices को run करना शुरू किया है तो यदि हम एक IoT की proper definition की बात करें ठीक है क्यों क्या हम देखिए अक्सर अभी हमने देखा है कि syllabus में भी काफी IoT subject आ चुका है like BTEC में MCA में even BCA में तो क्या होता है कि आपके पास एक proper notes भी होने चाहिए तो इस पूरे subject में हम proper notes की बात करेंगे quizzes की बात करेंगे interview questions की बात करेंगे project minimum 25 projects हम इस पूरे IoT के course में develop करने वाले हैं बस आपको focused होके इस subject को पढ़ना है भी question यह भी आता है ठीक है मैं भी definition पर आदा हूं कि सर क्या कोई prerequisition है IoT को पढ़ने की के वल छोटी सी prerequisition है कि you know the internet related terminology like server क्या होता है ओके और आपको थोड़ा सा internet का knowledge होना चाहिए ओके a little bit knowledge about the electronic devices if you have that knowledge then it will be a great advantage for you right कि अगर आपको electronic devices का knowledge रखते हैं ठीक है अगर आपको internet का knowledge और नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है छोटा सा concept है पढ़ लिजी आप इसको so that आप IoT को better तरीके से समझ पाएंगे क्योंकि शुरुवात में तो आप देखिए जब तक theoretical concept चलते हैं तब तक तो आपको complex लग सकता है लेकिन बिलीव में टेक्नलोजी बहुत आसान है बहुत शांदार है बस आपको समझना है तो यदि हम इसके definition की बाग करें तो सिंपल से definition हम क्या बोलने हैं जो मैंने भी आपको समझाया connecting everyday things with electronic software and sensor with internet to collect and transfer the data वही बात जो मैंने आपको करें कि बहुत होगा किस आज मैं कर रहा हूं अब एक सेंसर क्या होता है जो आपके डेटा को सेंस कर रहा है for example smart watch यह मेरे पास है this is not a smart watch अब यह smart watch है यह क्या कर रहेगी अगर मैं अभी running कर रहा हूं यहां पर मैं थोड़ी दिर के लिए ख़डा हुआ हूँ okay so it give me the alarm कि boss start walking आपने इतने कदम चले है that is what sensor concept right how this watch knows that तो यह sensor का concept तो sensor के बारे में तो अभी हम बहुत detail में बात करेंगे जब हम आयोटी के architecture पर आएंगे कि sensor क्या होता है actuators क्या होता है cloud पर data किस तरीके से transfer होता है right there are impulse of example जो यहां पर हम आयोटी में अभी discuss करने वाले है लेकिन simple से definition के अगर हम बात करें तो हम simple वही बात कर रहें connecting everyday things okay जो भी आपकी daily routine के चीजे हैं things का मतलब अगर हिंदी में बोले इतनों चीजें okay जो भी आपकी daily routine की things है that you can connect the things with the electronic software and sensor sensor with an internet and transfer your data क्या आप data transfer कर रहें मैंने आपको क्या बोला अगर आपका AC IoT enabled है यदि आपका curtain IoT enabled अगर आपका fan IoT enabled है you can on your fan with your mobile you can on your AC with your mobile you can check your CCTV camera in your mobile लेकिन इसके लिए आपको अपने पूरे devices को IoT enabled परना पढ़ेगा sensors इसमें activate करना पढ़ेंगे राइट वह भी हम बात करेंगे sensors क्या होते हैं actuators क्या होते हैं don't worry okay लेकिन अब आप देखिए ये एक छोटा सा का which is an IoT enabled device okay laptop printer okay there is no need to connect the printer with your laptop even you can print your data from your mobile also that is what an IoT enabled printer right to this sub devices actually available hey okay you may only devices की बात कर रहा हूं camera मैंने भी आपको CCTV camera का example दिया car driverless car is the best example of IoT I aml application then TV यह भी मैंने आपको example the a fan and there are lot of devices which you can connect with your eye which is if it is an IoT enabled so you can operate this thing with an over-end internet even right to do IOT का एक छोटा सा concept कि IOT को हम कहां कहां पे किस तरीके से हम IoT को यूज कर सकते हैं now this is the most important thing कि आज अगर हम IoT की बात करें so which are the areas where IOT is work right now कि कौन-कौन से एरियाज है what are the applications of an IOT right तो आप देखें होम अप्लाइंस में आपको क्या आप स्मार्ट मोबाइल तो आज कल concept is smart home and that is what is smart home is smart home मतलब the home which is enabled with an IOT devices आप देखेंगे आप देखेंगे आप देखेंगे और आप देखेंगे तो पीपल start to convert their home from to smart home to smart home is the best example कि जहां पर आप home appliances को connect कर रहां IOT के साथ में okay then medical and health one of the greatest evaluation come of an IOT medical and health system right इसका चोटा सा example मैं आपका उताता हूं देखें आप कि medical and health में IOT ने किस तरीके से मतलब अपना role play किया है for example एक चोटा सा concept देखें कि suppose करिए अगर एक person है and there is a person जो की बहुत चोटे से कहीं गाउं में है okay there is a village okay is it possible that a doctor can operate from a rural area to urban area right लेकिन this is possible with an IOT आप देखें यदि मान लो कोई heart patient है और यदि उस heart patient को अगर मैं IOT enabled कोई device मैंने उसके हाथ में पहना दी है okay and now if any incidence occur कि by chance अगर heart patient है boss रात को दो बज़े तीन बज़े यदि कोई problem हुई तो immediate that sensor will sense the activity और वो immediate वहां से message कर देगा उनके relatives को message कर देगा hospital को message कर देगा ambulance को तो जब तक उस person को को major incidents ना हो उसके पहले ambulance आपके पास activated है आजाएगी आपके hospital तक information पहुंच चुकिए doctor तक information पहुंच चुकिए and easily you can manage the things नहीं तो आप सोचिए एक situation को आप सोचिए कि यदी घर पर रात को दो या तीन बज़े कोई heart patient और एकदम से किसी की तबेत अगर खराब हो जाती है तो क्या scenario create होता है and that IOT enable devices will make the things very easy that is what a one single example of an IOT आप आप समझ रहे I hope you can understand this आप देखे बहुत common साइक simple सा example में आपको बताता हूं अगर भाइचांस कोई admit है ना भगवान ना करें कोई admit हो लेकिन अगर कोई patient admit है ओके अब आप देखें क्या scene होता है जब आप ने भी देखा process transfer to the doctor or nurse so that we are she can come and change the dip to yeah IOT K concept key job are up IOT enable up key other my chance would have had a movie immediate a message come to the mobile if it is possible right it is possible because of IOT agar your hoga to or you actually get a suppose agar kisi ko blood requirement a immediate you can transfer a message and that message will display in a advertisement board of the city's sochia jagar up keep other kisi ko blood requirement day okay it message my transfer karunga or jitra be display board a advertisement board a city may unparic message start of the IGA that XYZ blood blood group is required in XYZ hospital so this is what an IOT revolution in medical and health right environment monitoring you can easily judge how you can judge outer temperature so the temperature how you can just sense the temperature right this is what the sensor the temperature sensor is the temperature sensor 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 right to more environment monitoring this is one of the place where IOT plays very important role energy management system you can see the city's metro cities or even not matter even cities make the meters have a change okay smart meter ho gay right to that is what an IOT energy management system key Java but after the poor on your old meter today now it is change with the smart meter to IOT enable devices okay so this is again transportation whenever you have to go like a boss GPRS system that is what IOT concept living level now driverless car this is what an IOT system so every area another most important area agriculture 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 के में भी आपको example बताने वाला हूँ कि हम एक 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 एरिया को cover करेंगे role of IOT in agriculture role of IOT in transportation role of IOT in environment monitoring medical and health एक एक टॉपिक को हम यहां पर कवर करने वाले हैं लेकिन इस वीडियो में मुझे केवल आपको यह बताना था कि Boss what is the technology of an IOT कि क्या technology हम पढ़ने जा रहे हैं and I hope you can understand कि Boss IOT जो है वो किस तरीके से work करेगा अब इसमें जो major role play करते हैं वो है sensors actuators okay devices electronic devices okay cloud तो यह सब किस तरीके से आपस में joint होके data transformation करेंगे और इसके लिए हमें पढ़ना पढ़ेगा architecture of an IOT तो वो लेके मैं आपसे मिलूँगा next lecture में but I hope is introduction video में आपको यह समझ में आऊगा कि what kind of technology is IOT and believe me it is one of the again I'm telling it is one of the most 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 demandable technology in the market बस बने रहना है पढ़ते रहना है और यदी वीडियो पसंद आया है तो प्लीज शेयर जरूर करना है दोस्तों के साथ तिल एंट टेक क्यार बाबाए